So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग फ़ोन में Recent Button को आप कैसे रिमूव करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। Recent Button को अगर आपको रिमूव करना है, जैसे कि अभी हमारे फ़ोन में Recent Button यहाँ पे शो कर रहा है, हम इसको अगर रिमूव करना है तो सिंपल हम जाएंगे सेटिंग्स पे एंड सेटिंग्स पे जाने के बाद जो है हमें काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स में, ठीक है। तो सिंपल हम यहाँ पे सिस्टम पे क्लिक कर लेते हैं। अगर आपके फ़ोन में सिस्टम सेटिंग्स नहीं होगा तो आपको डिस्प्ले ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे नेविगेशन बार पे। ओके, नेविगेशन बार पे क्लिक करने के बाद आपको स्वाइप जेस्चर्स का यहाँ पे यूज़ करना होगा, ठीक है। स्वाइप जेस्चर्स का जैसे आप लोग यूज़ करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि हमारा जो रिसेंट का बटन होता है वो यहाँ पे रिमूव हो जाता है, ठीक है। अब आप लोग बोल रहे होगे कि रिमूव बटन हो चुका है, बट हम यहाँ पे रिसेंट कैसे करेंगे? तो आपको लेफ्ट साइड से थोड़ा स्लाइड करना होगा और आपका जो Recent Button है वो काम करेगा उस तरीके से, ठीक है। तो सिंपल आप इस तरीके से अपने सैमसंग के फ़ोन में Recent Button को रिमूव कर सकते हैं। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.